भागलपुर जिलाधिकारी डॉक्टर नवल किशोर चौधरी ने मंगलवार को समीक्षा भवन में सोशल मीडिया से जुड़े लोगों के साथ बैठक की। इस दौरान जिलाधिकारी ने सबसे पहले सोशल मीडिया से जुड़े सभी प्रतिनिधियों के द्वारा दिए गए सुझाव और बैठक में शामिल होने पर उनका आभार व्यक्त किया। इसके बाद डी एम ने कहा कि भागलपुर को बेहतर सुविधा से लैस बनाने के साथ हर स्तर पर सुंदर बनाना उनका लक्ष्य है। जिलाधिकारी नवल किशोर चौधरी ने कहा कि ट्रैफिक व्यवस्था के अलावा अन्य किसी भी तरह के सुधार की जरूरत पड़ने पर प्रशासन की ओर से सख्त कदम भी उठाए जाएंगे, जिससे व्यवस्थित शहर के साथ सभी लोग कानून का पूरी तरह से पालन कर सकें। साथ ही उन्होंने कहा कि स्ट्रक्चरल सुधार आवश्यक है, जिसके तहत बिना लाइसेंस वाले वाहन चालकों पर नकेल कसने के साथ पार्किंग के लिए जगह भी चयनित की जाएगी। वहीं जिलाधिकारी नवल किशोर चौधरी ने कहा कि भागलपुर के विकास को लेकर यहां के सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर के साथ बैठक की गई और उन्हें यहां के युवाओं को जागरूक करने के लिए आगे आने की बात कही गई है। इसके अलावा भागलपुर के लोगों एवं युवाओं को जागरूक करने के साथ शहर में रोजगार के साधन डेवलप करने की बात भी जिलाधिकारी ने कही।
अभी हमने यहाँ के जो भी आ, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर थे उनके साथ हमने बैठक किया है और उन लोगों से सभी यूथ हैं तो सभी यूथ से हमने उनके विचार जाना है इस भागलपुर को कैसे डेवलप किया जाए, कैसे ग्रो कराया जाए। और इसमें सभी लोगों ने अपने अपने विचार को रखा है और उस पर हम लोग काम कर रहे हैं। और मैंने इन सभी लोगों से भागलपुर को डेवलप कराने के लिए आ, रिक्वेस्ट भी किया है, यूथ को जागरूक करने के लिए रिक्वेस्ट किया है ताकि हम इसको डेवलप करा सकें, यहाँ रोज़गार उत्पन्न कर सकें और जो कि सभी के लिए बेहतर है।
स्ट्रक्चर स्ट्रक्चरल सुधार की बात आप कर रहे थे।
हाँ, दो चीज़ है। ट्रैफिक के मामले में मैं स्ट्रक्चरल सुधार की बात कर रहा था कि स्ट्रक्चरल सुधार का मतलब है कहीं कुछ उखाड़ना है, किसी को भरना है, कहीं पेंटिंग है, आ, कहीं मार्किंग करना है, स्ट्रक्चरल सुधार है।
जी।
और कहीं कोई इलेक्ट्रॉनिक सुधार भी है तो इलेक्ट्रॉनिक सुधार पे हम लोग लगे हैं। तो स्ट्रक्चरल सुधार फ्राइडे तक मुझे ठीक ठाक हो जाएगा, जिससे कि हमको काफ़ी राहत होगी।
बीते दिनों भागलपुर अकबरनगर थाना क्षेत्र के भवनाथपुर बगीचे से रविवार को मासूम छह वर्षीय बच्ची का शव छत विछत अवस्था में बरामद किया गया था, जिसको लेकर मृतका के परिजनों ने उसके चाचा द्वारा बच्ची की हत्या कर दुष्कर्म करने की आशंका जताई थी। वहीं इस अमानवीय घटना पर वरीय पुलिस अधीक्षक, पुलिस अधीक्षक एवं पुलिस उपाधीक्षक विधि व्यवस्था के द्वारा एक विशेष टीम बनाई गई और मृतका के पिता के फर्द बयान में अपने चचेरे भाई पर लगाए गए आरोप के आधार पर पुलिस ने चौबीस घंटे के अंदर अभियुक्त गोहिया उर्फ रोही कुमार को गिरफ्तार कर लिया। घटनास्थल से पुलिस ने खून लगी मिट्टी, जला हुआ कपड़ा, बोतल, माचिस एवं अन्य सामग्री बरामद की है।
अकबर नगर थाना क्षेत्र अंतर्गत एक मामले से संबंधित है। इसमें एक कल पुलिस को ग्रामीणों के माध्यम से सूचना दिया गया कि एक अर्धजला एक बच्चे का शव जो है एक मिला है। उस बच्चे का शव को बरामद किया गया और उसकी पहचान कराते हुए इस संबंध में अग्रतर अनुसंधान किया गया। इस संबंध में एस एस पी सर के द्वारा एक टीम एस I T गठित किया गया हमारे नेतृत्व में, और उसमें ए एस पी प्रोबेशनर और D S P law and order संबंधित तथा थानाध्यक्ष और फर्दर टीम थी उसमें। इस टीम के द्वारा फिर हम लोगों ने इस संबंध में बच्ची का पहचान कराते हुए यह यह निष्कर्ष निकला कि इस बच्ची के साथ पिता के द्वारा बताया गया कि इनके ही परिवार के चाचा जो लगते हैं, इनके द्वारा इस बच्ची के साथ कुछ शारीरिक गलत इनके साथ किया गया है, रेप किया गया है और उसके बाद इनको हत्या की गई है। इस संबंध में तकरीबन चौबीस घंटे के अंदर अभियुक्त को गिरफ्तार कर लिया गया है। अभियुक्त का नाम गोगिया उर्फ रोही कुमार, पिता लखन ऋषिदेव, साकिन हरिनगर, थाना अकबर के ही रहने वाले हैं। इस संबंध में वैज्ञानिक अनुसंधान करते हुए जिस मटेरियल से माचिस से उसके जो जलाया गया वो बरामद कर लिया गया, कपड़े बरामद किए गए हैं तथा इनके पूछताछ में भी अपना जो है अपराधी ने अपना जो जुर्म जो है अपना कबूल किया है और पूरे घटनाक्रम के बारे में बताया गया है। आ, इस चूँकि इस व्यक्ति का सेक्सुअली वो इंटेंशन था उस बच्ची के प्रति, आ, उस कारण से उसका पहले जो है वो उसको चॉकलेट के बहाने, टॉफ़ी के बहाने उसका अपहरण किया गया और बच्ची के साथ गलत किया गया और उसके बाद इस चीज़ को तथ्य को छुपाने के लिए उसको जलाने का प्रयास किया गया। चूँकि वो क्षेत्र कंप्लीट जला नहीं पाया और उसके कारण जो है अर्ध जला बॉडी फिर हम लोग को बरामद किया गया।
बांका के सनौला थाना अंतर्गत भुवनचक गांव के बहियार में एक युवक की निर्मम हत्या से क्षेत्र में सनसनी फैल गई। मृतक की पहचान गोराडी थाना क्षेत्र के नयाटोला निवासी तीस वर्षीय छोटू मंडल के रूप में हुई है। घटना गोराडी और सनौला थाना के सीमावर्ती क्षेत्र की है, जिस कारण सनौला थाना अध्यक्ष चंदन कुमार और गोराडी थाना अध्यक्ष विनोद कुमार सशस्त्र बल के साथ घटनास्थल पर पहुंचे और मामले की जाँच शुरू की। घटनास्थल पर मृतक के शव के निकट से क्षतिग्रस्त टॉर्च एवं खून से लिपटा हुआ ग्लास बरामद किया गया। मृतक के बड़े भाई चक्रधर मंडल ने बताया कि रविवार की रात घर में खाना खाकर छोटू घर से बाहर निकला था। घर वाले समझे कि खाना खाकर कहीं टहलने गया होगा। जब देर रात तक छोटू घर नहीं लौटा तो परिजनों ने उसकी खोजबीन शुरू की, लेकिन रात्रि में उसका कुछ भी पता नहीं चल सका। वहीं सोमवार को दिन में खोजबीन के दौरान किसी ने बताया कि भुवनचक बहियार में किसी युवक का शव पड़ा है, जिसके बाद परिजन घटनास्थल पर पहुंचे और शव का शिनाख्त किया।
नौ बजे गेलो खाय के गाँव दिस।
नौ बजे।
हाँ, नौ बजे रात का।
ठीक।
नौ बजे रात का गाँव दिस गेलो खाय के बस गाँव में ओकरा हिची घर करी ले अंदर अंदर मारी तब ना फेंकलो छै। तीन बजे चललो छियै मारे बिहान यही खोजी रहलो छियै भोरे से।
पाँचे बजे भोरे से खोजी रहलो छियै, केना पता नहि लगलै। आरो जे मारलो छलै, हम बोरिंगी पर एलियै ने खोजै लए ओकरा, हौ आदमी है बिहारीमे घुरैले, अमित मंडल ई बिहारीमे घुरैले। हम मोरकीमे बैठी गेलियै तऽ अमित मंडल अपना मोरकीमे जाके बैठी रहलै। वहाँ तीन आदमी छलै मोरकीमे, हम हम अपने मोरकी से देखै छलियै। तब हम देखी लेलियै, हम नहिए ने जानै छलियै कि ना छै। तऽ हमरे गामो रहलै, हुरो फेकल तऽ वहीं देखलकै, हल्ला करलकै, तब आदमी दौड़लै। मतलब अमित मंडल मारला छौ, आरो सल्लू मंडल रो बेटो न, आरो घनसो मंडल रो बेटो।
हाँ, पुलिस को सूचना मिला कि सनहौला क्षेत्र के अंतर्गत आसाम में छोटू मंडल पिता परमेश्वर मंडल जो कि बत्तीस वर्ष के हैं, उनका एक शव बरामद हुआ है। प्रथम दृष्टया यह एक हत्या का मामला प्रतीत होता है और परिजनों के द्वारा जो आवेदन प्राप्त किए जा रहे हैं उनमें जो आरोप लगाए जा रहे हैं उस पर हम लोग अनुसंधान कर रहे हैं। पोस्टमार्टम के लिए बॉडी को भेजा जा रहा है और इसमें एक त्वरित इसमें कार्रवाई के लिए एस एस पी bhagalpur सर के द्वारा जो है एक टीम गठित की गई है।
अगर आप अपने बच्चों की हकलाहट, तुतलाहट या मूक बधिरता को लेकर चिंतित हैं या बढ़ती उम्र के साथ बहरेपन की समस्या से परेशान, तो चिंता छोड़िए, क्योंकि अब bhagalpur में आ गया है इन सब का समाधान। Nirala speech and hearing clinic. Audiology, speech therapy के साथ साथ विश्व स्तरीय best digital hearing aid with rechargeable and Bluetooth facility. तो आज ही सुनने की जांच कराएं तथा सुनने की मशीन लगवाएं। Nirala speech and hearing clinic. हमारा पता है बड़ी पोस्ट ऑफिस के सामने, मेट्रो मिर्ची रेस्टोरेंट तथा सेंट्रल बैंक वाले रोड में, Bhagalpur. Mobile seven zero five zero one nine double three four one. हमारी दो और भी शाखाएं हैं, पूर्णिया में Panchvati complex, Bihar talkies road, line बाजार, पूर्णिया और अररिया में टाउन हॉल के सामने वाले मिर्जा गालिब रोड में ए बी मेडिकल के समीप।
सर दर्द, चक्कर आना, गर्दन दर्द, कमर दर्द, लो बैक पेन, स्पॉन्डिलाइटिस, लकवा, पैरालिसिस, गठिया, साइटिका, पोलियो, घुटनों का दर्द, आर्थराइटिस, नसों का सूखना, frozen shoulder, ligament, cartilage, sports injury, spinal cord injury, हाथ पैर सुन्न लगना जैसी अन्य बीमारियों का इलाज करवाए। Doctor Praveen Kumar Jha, physiotherapist, advance neuro diagnostic and physiotherapy centre, Gramin bank के नीचे, हटिया रोड, तिलका मांझी, bhagalpur, बिहार। कॉल करें nine four three one double four double six double zero.
Banka के धौरैया पंजवारा मुख्य पथ में रिफायतपुर गांव के समीप मंगलवार को ट्रैक्टर से कुचलकर महिला अष्टमी देवी की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। महिला की पहचान गोड्डा जिला अंतर्गत पोलैयाहाट थाना क्षेत्र के लीलादा गांव निवासी के रूप में हुई है। मंगलवार को धनकुंड थाना क्षेत्र के अस्सी मकैता गांव से अपने भाई के ससुराल में श्राद्ध कर्म की समाप्ति के बाद अपने मायके लौटने के दौरान महिला हादसे का शिकार हो गई। बताया गया कि मृतका की दो वर्षीय पुत्री अनुष्का को लघुशंका लगने पर वह बाइक को सड़क किनारे रुकवाकर बच्ची को लघुशंका करवा रही थी। इसी दौरान पंजवारा की ओर से आ रही तेज रफ्तार अनियंत्रित ट्रैक्टर ने सड़क किनारे खड़ी महिला को कुचल दिया, जिससे महिला की मौके पर ही मौत हो गई। जबकि घटना में उसके पति अनिल ठाकुर एवं दो वर्षीय बच्ची अनुष्का भी जख्मी हो गए हैं, जिसे उपचार के लिए सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में भर्ती करवाया गया। वहीं घटना के बाद भाग रहे ट्रैक्टर चालक को ग्रामीणों ने खदेड़ कर पकड़ लिया और पुलिस के हवाले कर दिया। इधर घटना में ट्रैक्टर चालक प्रकाश मंडल भी जख्मी हुआ है। हालांकि वो अपने आप को ट्रैक्टर का मजदूर बता रहा है, जो भागलपुर जिले के घोघा थाना अंतर्गत शाहपुर गांव का निवासी है। वहीं दुर्घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस घटनास्थल पर पहुंची और शव को अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। इधर घटना के बाद से स्वजनों का रो रो कर बुरा हाल है।
अरे हमरो पूर्णिया घर जी।
महिला घर पूर्णिया छै?
हाँ हाँ।
की नाम छै ओकरो?
पूर्णिया में ससुराल लोग लीला दो घर।
बच्चा कम से कम।
भागलपुर के बरारी स्थित डी ए वी पब्लिक स्कूल में भारत स्काउट एंड गाइड का प्रथम सोपान प्रशिक्षण संपन्न हो गया। पांच दिनों तक चलने वाले इस प्रशिक्षण में स्कूल के साठ छात्र छात्राओं ने हिस्सा लिया था, जिसमें तैंतीस छात्र और सत्ताईस छात्राएं शामिल थीं। इस दौरान सभी बच्चों को स्काउट गाइड के इतिहास, नियम, झंडा गीत, गांठ बांधना समेत कई तरह की जानकारियां दी गई। कार्यक्रम में जिला प्रशिक्षक मुकेश आजाद और अनुप्रिया ने बच्चों को प्रशिक्षित किया। इधर समापन समारोह में भारत स्काउट गाइड के जिला आयुक्त मनोज कुमार सिंह, विद्यालय के स्काउट शिक्षक आशीष कुमार दास और वरिष्ठ शिक्षक सुनील कुमार पांडे ने सभी बच्चों को बैच एवं स्कार्फ देकर सम्मानित किया। इसके अलावा कार्यक्रम में बच्चों के लिए रंगोली, पोस्टर, कार्ड और बैच निर्माण प्रतियोगिता आयोजित की गई, जिसमें बेहतर स्थान प्राप्त करने वाले बच्चों को पुरस्कृत भी किया गया। प्रशिक्षण कार्यक्रम विद्यालय के प्राचार्य सह सहायक क्षेत्रीय अधिकारी रमेश चंद्र शर्मा के मार्गदर्शन में संपन्न हुआ। मौके पर डॉक्टर विमलेश झा समेत विद्यालय के सभी शिक्षकेतर कर्मचारी मौजूद रहे। भागलपुर के सुल्तानगंज में कुमेठा पंचायत की मुखिया पायल शर्मा को जिलाध्यक्ष चंद्रशेखर प्रसाद यादव के द्वारा उपाध्यक्ष मनोनीत करने पर नागरिक अभिनंदन समारोह का आयोजन किया गया। कार्यक्रम में मुख्य अतिथि एवं कुमेठा पंचायत के नागरिकों के द्वारा नवनिर्वाचित राजद जिला उपाध्यक्ष पायल शर्मा का अंगवस्त्र एवं फूल माला से भव्य स्वागत किया गया। वहीं पायल शर्मा ने उपाध्यक्ष पद मिलने के बाद पूरी निष्ठा से पार्टी की मजबूती के लिए मेहनत करने की बात कही। कार्यक्रम में जिला महिला अध्यक्ष सीमा शाह, प्रदेश महासचिव रिंकू राज, जिला अल्पसंख्यक अध्यक्ष मोहम्मद मेराज, जिला उपाध्यक्ष साधो यादव समेत दर्जनों राजद कार्यकर्ता एवं कुमेठा पंचायत के नागरिक मौजूद थे।
पंचायत की मुखिया सुश्री पायल शर्मा जी राष्ट्रीय जनता दल जिला कमेटी में उपाध्यक्ष पद को सुशोभित किए हैं, इसलिए हम लोग पूरा राजद परिवार की ओर से इसका नागरिक अभिनंदन में शामिल हैं।